नमस्कार दोस्तों मैं लखनों से आदित्य तो फाइनली दोस्तों एक बाद फिर से आचुका हूँ एक नई वीडियो लेके पहले तो माफी माँगना चाहूँगा काफी लेट हो गया यार वीडियो मैं नहीं बना पाया हूँ और जो बनाई थी तो पर्मीशन ना मिलने की व इंटर्नल आडियो माइक है तो वह सब मैं चेक कर रहा हूँ वैसे साथ साउंड क्वालिटी अच्छी आ रही होगी मुझे भी नहीं मालू मैं चेक कर रहा हूँ कैसा क्या इसका सीन है और क्वालिटी के मामनें बता दो मैं जिस रेवलूशन पे इसको शूट कर रहा हूँ वह 1080 60fps पे है खाला कि इस पे मैं 4K 60fps पे भी शूट कर सकता हूँ बट मुझे थोड़ा लो क्वालिटी में कर रहा हूँ क्योंकि बाद में फिर मुझे अप्लोड करने का भी इशू हो सकता है अभी बस मैं डेमो ले रहा हूँ 4K 60fps पे भी मैं शूट करूँगा तो बता ही वीडियो जो नहीं डाल पा रहा हूँ अगर यह मुझे टाइमली मिलता रहा है वैसे इस कैमरे को जो लिया गया है पॉकेट को स्मो 3 को वर्क के लिए लिया गया है कि वेडिंग लाइन में थोड़ा इसका यूज हम लोग कर सकते हैं कापी अच्छे शॉट से भी निकल सकत तो हम लोगों ने उसी के लिए ही लिया है और बाकी अगर फ्री टाइम में मुझे को मिलता रहा तो मैं व्लॉगिंग करता रहूंगा वैसे वीडियो में कोई ब्लर नहीं हो रही है पास भी कर लिया है दूर भी कर रहा हूं क्वालेटी अच्छा है इसका तो यही सम मैं च जाएंगे तो मुझको माइक की जवर्वत पड़ेगी अभी तो मैं नॉर्मल अपनी छत पर शूट कर रहा हूं तो कोई इशू नहीं बैग्राउंड में ट्रेन जा रही तो उसका आवाज आओ चिडियाडियां बोल ली उसकी आ रही होगी बस इसका इंटरनल माइक अच् कि 120 fps पे 150 fps अभी मैंने चेक नहीं बाद में चेक करूंगा अभी वस आया है तो मैंने सुचा एक डाइमो तो लेई लू इतना प्यारी चीज़ा है इतना प्यारी चीज़ा यह क्यूमेंट्स है तो चेक करना तो बनता है यार तो वही मैं चेक कर रहा हूं क्वालिटी अच् अच्छा निकल जाए और मेरे लिए सबसे बढ़िया तो यह क्यूंकि मैं इसको अब मैं बहुत ही जादा यूज़ करने वाला हूं प्री टाइम में यह नहीं की काम के टाइम में जब प्री होंगे तो इसका मैं प्रपर यूज़ करूंगा तो एक बावर मैं बोल देता हुआं कि मेरी वीडियो ने दिशे नहीं डाल पा रहा था बट कोशिच करूँगा कि हपते में मैं 2-3 long वीडियो में डाल कर रहा हूं क्योंकि मैं जो मोबाइल से बspace बनाता था एक्सपोर्ट में बहुत टाइम लेता था पता नहीं मेरे PC का प्रॉब्लम में क्या है कि अगर में पांच मेट के उसमें वीडियो लगाता हूँ रेंडरिंग के लिए एक्सपोर्ट करने के लिए तो वह 6-6 घंटे तर ले लेता है तो बनाने के कोई फायदा नहीं हो था क्योंकि उसको लगाओ कि उसके बाद में एडिट करना फिर उसके बाद में आडियो करेक्शन कलर करेक्शन सब कुछ करने के बाद में जब मैं उसको पाइनल एक्सपोर्ट करता हूं तो 6-7 घंटे ले लेता है वीडियो तो मैं बहुत शूट कर लूँ पर एडिटिंग के टाइम में एक्सपोर्ट टाइम जब ज्यादा लेता है तो कंप्यूटर भी थोड़ा सा स्लो हो जाता है अगर इसका एक्सपोर्ट या एडिटिंग करता हूं वीडियो अगर जल्दी हो जा रहा है एक्सपोर्ट तो मैं इससे फटापट में वीकली में तीन लॉंग वीडियो डालने की कोशिश करूँगा अभी तुम मुझे खुद नहीं मालूँ मैं डाल नहीं बट अगर हां अगर मैंने इस कामरे से बनाई और इसका एक्सपोर्ट टाइम कमरा जैसे पात दस मिनट या आदे घंटे में ले लेता है तो फिर मैं इससे बनाकर फटा फट में एडिट करके अपलोड कर दो इसमें ज्यादा मुझे नहीं लग रहा कि एडिटिंग क निकल जाएंगे तो उसको मैं सायद आगे आपको दिखा सकता हूँ अभी का तो नहीं बता सकता हूँ बट मैं आगे आपको दिखा सकता हूँ तो डेमो इसका अब मैं चेक करने जाओं तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में और फटा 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 मेरी वीडि में तो अभी के लिए सबी को बाबाए